Chapter number 9 है हाथ मेળવી, हाथ मिलाते हैं, ठीक है। चैप्टर का प्रकार है उमरी काव्य और इसके लेखक हैं निरंजन भगत, जिनका जन्म हुआ था उन्नीस मई 1926 को, ठीक है। अवसान का तारीख हमें पता भी नहीं है। उनकी जो पुस्तक है छंदोलय में से ये पोयम उठाई गई है, ठीक है। निरंजन भगत का जन्म वो अहमदाबाद में हुआ था। उनके कुछ और भी काव्य संग्रह हैं जिसमें है छंदोलय, किन्नरी, फिर अल्प विराम, ऐसी उनकी जो काव्य संग्रह है वो ज़्यादा फेमस है, ठीक है। इस चैप्टर के उन्होंने ऐसा बताया है कि हम मैं से आपसे हाथ मिलाना चाहता हूँ, ना ही मैं आपकी धन संपत्ति चाहता हूँ, ना ही आपका ऐशो आराम चाहता हूँ, बस मैं आपसे एक प्रेम भावना की दोस्ती चाहता हूँ, ठीक है। और मैं साथ चाहता हूँ कि आप आप और मैं निस्वार्थ भाव से एक दूसरे से दोस्ती करें, चाहे आप मुझसे अनजान ही क्यों ना हो। मैं आपके सामने हाथ बढ़ाना चाहता हूँ जिससे क्या हो कि हम दोनों एक दोस्ती की एक नई उम्मीद को शुरू कर सकें, ठीक है। तो इस तरह से इस चैप्टर के बारे में बताया गया है। हम शुरू करते हैं चैप्टर को। चैप्टर में देखिए, લાવ તમારો હાથ મેળવીએ, ठीक है, કહ્યું છું હાથ લંબાવી, કદો શું મેળવી લેવું હશે મારા તમારા હાથમાં તો કેટલું। देखो इसमें क्या लिखा है, लाओ तुम्हारा हाथ મેળવીએ। इसमें लेखक अपना हाथ आके कहता है कि चलो हम भी हाथ मिलाते हैं, चल कहो सु मेળવી લેવું હશે મારે તમારા હાથમાં। देखो देखो मुझे तुमसे क्या लेना है, मुझे तुमसे कुछ लेना नहीं है, बट मैं तुमसे क्या चाहता हूँ, इसके लिए हम तुमसे हाथ बढ़ाना चाहता हूँ, ठीक है। मुझे तुम्हारे धन, सत्ता और कीर्ति से कोई भी मतलब नहीं है, ठीक है। ये सब मुझे तुम्हारे पास रहे धन, सत्ता, संपत्ति से कोई मतलब नहीं है। सुसु नथी हो तू तुम्हारे हाथ में, तुम्हारे हाथ में क्या क्या नहीं है, मुझे उससे भी मतलब नहीं है, मुझे उससे भी कोई काम नहीं है। मुझे बस तुम्हारे हाथ से क्या मतलब है, मैं तुमसे हाथ बढ़ाना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि जो तुम्हारा हाथ हो वो खाली नहीं हो, ठीक है, खाली नहीं हो। तुम्हारे हाथ में क्या हो, मुझे तुम्हारे हाथ में धन संपत्ति कीर्ति नहीं चाहिए, मुझे तुम्हारे हाथों में क्या चाहिए, मुझे तुम्हारे हाथों में चाहिए, मुझे तुम्हारे हाथों में चाहिए हाथ उष्मा और थड़को। उष्मा हो मतलब कि लोगों के प्रति प्रेम और निस्वार्थ भावना, ठीक है, जिससे हम क्या हो कि हमारे जो हृदय हैं वो परस्पर आपस में मिल जाएं और हमारे बीच में कोई भी मन मुटाव ना हो और हम लोग साथ में मिलकर के बहुत सारे काम कर सकते हैं, ठीक है। इस तरह से हम हाथ मिला सकते हैं। अंजाड़ अंजाड़वा छो भले, भले हम दूसरे से अनजान हैं, दूसरे को जानते नहीं हैं, लेकिन फिर भी हम हाथ मिला करके एक दूसरे को जान सकते हैं, एक दूसरे को मतलब प्रेम भावना से रह सकते हैं। इसीलिए मैं तुम्हारे सामने हाथ बढ़ाता हूँ और तुम भी मुझसे हाथ मिलाओ, ठीक है। ये चैप्टर लिया गया है छंदोलय मासी। एक बार हम चैप्टर को।